हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल, सभी को आदाब और सभी को जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? तो हमारे साथ जुड़ चुके हैं यहाँ पर मनीष, then we Vimal, A K artist, Shivanshu बाबा। तो सब लोगों को नमस्कार। और आज क्या रहेगा खास, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं साइंस के वो सभी क्वेश्चन जो अपने एग्जाम में आ चुके हैं, प्लस जिन क्वेश्चंस के आने की संभावनाएं हैं। तो आइए देखते हैं वो कौन कौन से प्रश्न हैं। तो सबसे पहले तो welcome to Adda247। जितने भी लोगों ने अभी तक अपनी ऐप को डाउनलोड नहीं किया, फटाफट से अपनी ऐप को डाउनलोड कर लेंगे, क्योंकि इसी एप्लीकेशन में आपको मिलेंगे वो सभी फीचर जो कि हमारे सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट हैं, चाहे वो करंट अफेयर्स हो, चाहे वो पीडीएफ नोट्स हो, इवन आपको मुझसे बातचीत भी करनी है ना, तो यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है सर, तो मैंने आप लोगों को एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था और होमवर्क क्वेश्चन था ये। सवाल क्या था? सवाल था निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। अब इसका आंसर क्या होना चाहिए? तो देखिए, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में जो परिवर्तित करेगा सर वो है हमारा लिवर। क्या है? लिवर, जिसको हम लोग यकृत के नाम से भी जानते हैं। जी हाँ बेटा, ये वही लिवर है जिसमें से बाइल जूस यानी पित्तरस निकलता है, है ना। और लिवर के कौन से भाग में से? वो है हेपेटिक सेल में से, यानी हेपेटिक डक्ट्स में से। तो अब आप लोगों ने क्या क्या आंसर दिया एक बार देख लेते हैं। तो सर यहाँ पर जो आंसर था वो तो है यकृत यानी कि जिगर। अब आप लोगों के जो जो आंसर थे एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले विमल बाबा ने आंसर दिया कि सर यहाँ पे होगा गुर्दा। देखो गुर्दा हमारे शरीर में रक्त को शुद्ध कर रहा है, नो डाउट, बट अगर यहाँ पर सर कन्वर्जन की बात करें, देखो क्वेश्चन को ना ध्यानपूर्वक देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर पहला जो स्टेटमेंट दे रखा था प्यूरिफिकेशन के अलावा वो था ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में कन्वर्जन। तो ग्लाइकोजन का जो ग्लूकोज में कन्वर्जन करता है सर वो है हमारा liver, right. So Kumari Priyam, then Priyam, Manish, user, उसके बाद कंप्लीट गॉड जो कि हमारे राजस्थान वाले भैया हैं, शिवांशु, प्रियम, सुधांशु, धीरज, अंजलि। आ, तो आप सब लोगों को याद रखना है कि सर जो लिवर वाला पार्ट है ना, यानी यकृत, सर ये वो पार्ट होता है जो हमारा कन्वर्जन करेगा क्या, किसका सर, ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में। तो आप लोग प्लीज इस वाले पार्ट को मिक्स मत करना। नहीं विमल, वहां पर ना पूरा स्टेटमेंट था, इसलिए मैंने जानबूझ के इस वाले पार्ट पे फोकस किया। मैंने स्टेटमेंट को दो पार्ट में डिवाइड किया था। एक्चुअली क्या था ये ना, alp का पूछा हुआ सवाल था विमल, और वहां पर क्या था कि मैक्सिमम बच्चों ने यहाँ पे जो आंसर लगाया वो आंसर ही ये सोच के लगा दिया था कि सर यहाँ पे शुद्ध करने की बात हो रही है, यानी कि हमारा किडनी आंसर होना चाहिए। तो इसीलिए अब मैं जब आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन लेके आया हूँ तो मैंने आधे वाले पार्ट को, डेटा को डिलीट किया है, जिससे आप लोग इस पार्ट पे फोकस कर पाएँ। तो क्वेश्चन जब भी पेपर में पूछेगा तो प्लीज इतना पार्ट जरूर फोकस करना कि ऐसा तो नहीं हम कुछ मिस कर रहे हो। सो अंशिका, राजेश, चलिए अगले प्रश्न पे आगे बढ़ा जाए। और अगला प्रश्न है आपके सामने, ये प्रश्न है the saliva helps in the digestion of what. तो सलाइवा किस चीज के पाचन में मदद करता है? लार। तो ये लार क्या होती है? कोई नहीं विमल, it's okay. देखो मैक्सिमम बच्चे यही करते हैं विमल, तो इसमें आपकी गलती नहीं है। मैक्सिमम बच्चों का यही है कि वहां पे क्या करेंगे, कितने पार्ट को देखा और सब पार्ट को देखने के बाद पूरा हम नहीं देखेंगे स्टेटमेंट, डायरेक्टली आगे वाले पार्ट को देखा और सीधे ऑप्शन लगा दिया, तो ये गलती हो जाती है। खैर कोई नहीं, इसका आंसर दीजिए सर, इसका आंसर क्या होना चाहिए?
जल्दी प्लीज। लार। अब लार की जब हम लोग बात करते हैं तो बेस्ट पार्ट is कि सर आप लोग एग्जाम्पल ले लो, डोसा खा रहे हैं, ठीक है, मेरा फेवरेट है तो मैं हमेशा डोसा का एग्जाम्पल लेता हूं। मैंने लिया डोसा, डोसे का निवाला जैसे मुंह में रखा, मैंने उसको चबाया, छोटे छोटे पीसेस में तोड़ा। जब मैं डोसा को छोटे छोटे पीसेस में तोड़ूंगा तो डोसा को छोटे पीसेस में तोड़ने के बाद क्या होगा, डोसा को छोटे पीस में तोड़ने के बाद हो सकता है वो मेरे गले में अटक जाए, तो उसको चिकना करना जरूरी है। चिकना कौन करता है? चिकना करता है सलाइवा यानी लार। अभी लार निकलती कहां से है सर? तो ये जो लार है ना, ये लार निकलती है सर हमारी लार ग्रंथि में से। कहां से? लार ग्रंथि, इंग्लिश में कहते हैं सर सलाइवरी ग्लैंड। प्लीज याद रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम लोगों को भूलना नहीं है। और सलाइवरी ग्लैंड कितनी होती है सर? ये होती है तीन जोड़ी। कितनी होती है गाइस? सर ये होती है तीन पेयर्स में। कहां पर? हमारे गाल वाला भाग हो गया, यहाँ पे जीभ के पास वाला पार्ट हो गया, जिसका नाम है सब मैंडिबुलर, सब लिंगुअल और पैरोटिड्स। तो ये आपकी लार ग्रंथियां हैं। इन लार ग्रंथियों से जो लार निकलती है ये क्या करती है, ये स्टार्च का पाचन करती है, यानी कार्बोहाइड्रेट वाले भाग का पाचन करती है। तो जितने भी लोग यहाँ पे बी के साथ जा रहे हैं वो सब लोग इसे याद रखना। अब यहाँ पे आकिफ बाबा बिल्कुल सही आपने कहा। अच्छा आकिफ, आपका एक डाउट था, वो मैं शाम को आपका रिजॉल्व कर दूंगा, ठीक है आकिफ। खैर, तो यहाँ पे जो मैं सलाइवा की बात कर रहा था, अब सलाइवा वाले पार्ट में चलते हैं। तो वो सलाइवा में क्या ऐसी चीज मौजूद है जो स्टार्च का पाचन करेगी? तो उसका पाचन करने के लिए यहाँ पे जो मौजूद है उसका नाम है सलाइवरी एमाइलेज। क्या नाम है? नाम है सलाइवरी एमाइलेज। बहुत इंपॉर्टेंट है सर। ये क्या है? ये आपका एंजाइम होता है। ये वो एंजाइम है जो हमारे शरीर में जब हम लोग डोसा, रोटी, सब्जी कुछ भी खा रहे हो, उसमें से कार्बोहाइड्रेट स्टार्च का पाचन जो करेगा वो यहां से करेगा। प्रमोद पूछ रहे हैं सर साइंस से कितने क्वेश्चन आते हैं बीएसपीएसएल में? तो बेटा वहां पे मैक्सिमम क्वेश्चन दो देखने को मिलेंगे आपको साइंस से। अब आप कहेंगे सिर्फ दो। द पॉइंट इज कि प्रमोद, जब हम लोग बिहार बिजली बोर्ड की बात करेंगे तो वहां पे जीके जीएस में टोटली दस क्वेश्चन है, तो उन दस में से फिर दो क्वेश्चन आपके साइंस वाले पार्ट से हैं। उसमें भी इन्वेंशन डिस्कवरी से पूछा जाता है। प्रीवियस क्वेश्चन बताऊं प्रमोद, तो क्वेश्चन ऐसे थे, हमारे शरीर की बात करें तो गुणसूत्र कितने होते हैं, क्रोमोसोम्स, 46 आंसर था। हाइग्रोमीटर सर किस चीज के लिए काम आता है, तो इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। चलो सर, तो इसका भी पार्ट हमारा डन है, आंसर हो गया स्टार्च। अगला क्वेश्चन, मनुष्य में वह ऊतक कौन सा है जहां जन्म के बाद कोई कोशिका विभाजन होता ही नहीं है? सर आप बताइएगा, the tissue in the man where no cell division occurs, ये कौन सी लोग, ये क्या है सर? सो सुरजीत, सुजीत, राजेश, आकिफ, इसका आंसर क्या होगा? विमल पूछ रहे सर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का मिक्स लाए एक घंटे क्लास, ठीक है। तो विमल एक काम करेंगे, मंडे को और ट्यूसडे को मैं आपको फिजिक्स पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो सभी लोग याद रखना, मंडे को 12 से 1 बजे मैं फिजिक्स पढ़ाऊंगा, 1 से 1.5 जैसे कंप्यूटर जाता था ना, 12:30 से 1:30, तो मंडे और ट्यूसडे को मैं आपका 1 से 1.5 का कंप्यूटर कर दूंगा, 12 से 1 बजे आपका फिजिक्स पढ़ाऊंगा, ठीक है गाइस, सही रहेगा ये। तो आप लोग जो इतना पढ़ रहे हैं तो मैं आपको थोड़ा सा फिजिक्स का भी आइडिया दे दूंगा, तो साउंड चैप्टर और लाइट चैप्टर के बारे में आइडिया लेंगे, ठीक है गाइस। चलो अब इसका आंसर दो सर, क्या होना चाहिए?
सो मनुष्य में वह ऊतक कहाँ है, वो वह ऊतक जहां जन्म के बाद कभी कोशिका विभाजन नहीं होता, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखेंगे सर वो है आपका नर्व टिश्यूज। नर्व्स मतलब ये कौन सी हो गई सर, यहां पर आप लोग नर्व्स बोल दो या फिर आप तंत्रिकाएं बोल दो, तो ये वो ऊतक होते हैं जिनमें कभी कोई विभाजन होगा ही नहीं, राइट। तो जितने भी लोग ना, उपकला नहीं बेटा, वो एपिथेलियल नहीं, यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा तंत्रिका यानी कि नर्व्स। तो जितने भी लोग यहाँ पे बी के साथ जा रहे हैं वो सबके सब सही हैं। तो दीपी, सिमरन, मनीष, रवि, सही आंसर होगा नर्व्स। अगला प्रश्न, अगला ये सब वयस्क पुरुष में सामान्य आरबीसी की गणना कितनी होती है, यानी कि अगर आरबीसी काउंटिंग पूछूं तो आरबीसी कितने होते हैं हमारे शरीर में, तो आप कहेंगे सर आरबीसी क्या होता है ये भी बता दो। तो देखिए सर, हम लोगों के शरीर में कुछ खून जैसी चीज है, कोई नहीं विमल बाबा इट्स ओके. तो शिवांशु, हमारे शरीर में ब्लड नाम की एक चीज एग्जिस्ट करती है, राइट। जी हाँ, वही वाला ब्लड जो अपनी अपनी मैडम हमारा पीने का काम करती हैं। क्या तुम इतना टाइम क्यों लगा देते हो, तुम हमें घुमाने नहीं ले जाते, तुमने हमें ये नहीं खिलाया, तुमने हमें वो नहीं दिलवाया। तो यहाँ पे सर ये खून पीने वाला काम जो है फीमेल मॉस्किटोज का होता है, हम लोग अच्छे से जानते हैं, जो कि एक कनेक्टिव टिश्यू है, राइट। रक्त क्या है? रक्त एक संयोजी ऊतक है। अब ये सर जो ब्लड है इसके अलग अलग पार्ट्स में जरा चलते हैं, तो इसमें एक लिक्विड वाला पार्ट होता है जो कि है प्लाज्मा। इसके अलावा जो यहाँ पे मौजूद हैं सर वो होते हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। अब गाइज यहाँ पे जो आरबीसी है ये सबसे ज्यादा होता है, मैक्सिमम कंटेंट इसी का होता है, और वो कितना है सर, वो है आपका साढ़े पांच मिलियन के आसपास। कितना होता है सर, वो होता है फाइव पॉइंट फाइव मिलियन के आसपास। और ये चीज़ हम लोगों ने पेड बैच में बहुत बार पढ़ी है। अब साढ़े पाँच मिलियन से यहाँ पे लिंक करके देखो तो वसीम बाबा एरिथ्रोसाइट बिल्कुल सही, एरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं। और यहाँ पे ये सर आपका जो काउंट है हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव से सिक्स पॉइंट वन मिलियन के आसपास। तो कितना आंसर होगा, फोर पॉइंट वन से लेकर आपका सिक्स पॉइंट वन मिलियन के आसपास, राइट। सो दीपिका कश्यप को गुस्सा आ चुकी है, अभी दीपिका कश्यप कर देंगे पिट्टू, इसलिए मैं बस अपने शब्द वापस लूंगा। और यहाँ पे अब सर याद रखना, आरबीसी की जो जन्म होता है, ये जन्म कहाँ होता है, इसका जन्म होता है गाइस अस्थि मज्जा में, यानी बोन मैरो में। और इसकी जो डेथ होती है सर वो स्प्लीन में होती है, जिसको हम लोग हिंदी में प्लीहा के नाम से जानते हैं, प्लीहा, ठीक है। तो सर जन्म कहाँ होगा, अस्थि मज्जा में, और मृत्यु कहाँ होगी, प्लीहा में। तो ये सारी चीजें संबंधित हो गई। आगे बढ़ते हैं, डब्ल्यूबीसी काउंटिंग बेटा दस से बारह हजार, बिल्कुल सही कहा आपने, ट्रू। तो गाइज इसका पोस्टमार्टम हो चुका है, आगे बढ़ेंगे। अगला, इससे आसान सवाल नहीं हो सकता, ये सबसे आसान सवाल है और सर बहुत अच्छे से हम सबको पता है, थोड़ा जल्दी से सवाल को निकाल देंगे। प्रश्न है, जीव विज्ञान की वो कौन सी शाखा है जो कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित है?
यानी यहां पर क्वेश्चन पूछ रहा है अंशिका कि आप लोग ये बताइए स्टडी ऑफ सेल क्या है आसान भाषा में। सो सी यहां पे जो लॉजी शब्द लिखा है, लॉजी का मतलब होता है स्टडी करना, जो हम लोगों ने बहुत बार पढ़ रखा है। तो साइटो का मतलब हो गया सेल, तो सेल की स्टडी साइटोलॉजी। हिस्टोलॉजी क्या होता है सर? ये ऊतक का अध्ययन होता है, यानी कि टिश्यू, जो टिश्यू की स्टडी है सर वो आपका हिस्टोलॉजी हो जाएगा। कोई नहीं वाईटी गेमर्स, आप सही टाइम पे आए हैं। साइकोलॉजी सर जहां पे हम लोग मनोविज्ञान की बात कर सकते हैं, और सर फिर आ जाता है physiology, right. So histology is the study of tissue, बिल्कुल। तो जितने भी लोग सर यहाँ पे ए के साथ जा रहे थे साइटोलॉजी बिल्कुल सही थे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है ये, रक्त में प्रतिस्कंदक पदार्थ कौन सा होता है? Which, which is the anticoagulant substance in the blood? So Wasim बिल्कुल सही है आप, शिवांशु, अंशिका, सुजीत, पीयूष बिल्कुल सही। सो, रोहित सोनी आ, अच्छा <laughs> ठीक है। सो, रोहित बेटा इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होना चाहिए? सो, मनीष जा रहे हैं ए के साथ, ओके। वसीम बाबा हमारे बी के साथ जा रहे हैं, राइट, यानी कि हेपेरिन। और बाकी गाइस प्लीज थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर देना। सो, पीयूष जा रहे हैं सी के साथ, शिवांशु डी के साथ जा रहे हैं, विमल ALP में बेटा साइको होता है, बिल्कुल होता है साइको, यस ALP के एग्जाम में बेटा साइको टेस्ट होगा। अब देखिए सर, देखिए ऐसा है, ये जो एंटीकोगुलेंट सब्सटेंस लिखा है यानी प्रतिस्कंदक, इसका मतलब समझना, आप लोगों के साथ कभी ऐसा हुआ है कि सर मस्त एकदम निन्नू कर रहे थे, निन्नू करते करते पता लगा हमारे शरीर के अंदर ब्लड की क्लॉटिंग हो गई? नहीं, हमारे शरीर में कभी ब्लड की क्लॉटिंग होती नहीं है, विद सम एक्सेप्शंस, कुछ अपवाद अलग हुए, बीमारियां वो चीज़ अलग है। हमारे शरीर के अंदर कभी ब्लड जमता नहीं है, जानते हो क्यों? क्योंकि हमारे जो रक्त है उसके अंदर मौजूद होता है हेपेरिन। तो हेपेरिन क्या करता है, हमारे शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकता है। तो आपसे कभी कोई प्रश्न पूछे तो इसको घुमा फिरा के पूछ सकता है, हमारे शरीर में कभी रक्त क्यों नहीं जमता? हेपेरिन के कारण। या फिर रक्त में प्रतिस्कंदक कौन है? सर वो हेपेरिन है, क्योंकि हेपेरिन ही है जिसकी वजह से रक्त नहीं जमता। और कई बार क्या होता है कि ना हमारी बॉडी में सर अगर ब्लड की क्लॉटिंग होना स्टार्ट हो गई है, अगर कुछ समस्या हो गई है, तो हम लोगों को सर फिर डिपेंडेंट होना पड़ेगा इस इंजेक्शन पे, देख रहे हो। तो कई बार क्या है ना, हॉस्पिटल में हम लोग भर्ती होते हैं, तो हॉस्पिटल में भर्ती हैं, अब कोई समस्या है कि सर ब्लड की क्लॉटिंग होने लगी है बॉडी के अंदर, तो उस टाइम पे क्या करेंगे, खासकर जो हार्ट रिलेटेड जो पेशेंट होते हैं, हृदय से संबंधित जिनका रोग रहता है, उनकी बॉडी का सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है कि सर उनके शरीर में जो इश्यू हो सकता है वो एक ब्लड की क्लॉटिंग बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जब हम लोग हार्ट अटैक्स की बात करते हैं, आर्थरोस्क्लेरोसिस की बात करते हैं, यस ब्रेन वाले पार्ट में भी होता है बिल्कुल, जहाँ पे हम लोग हेमरेज वाले पार्ट से आते हैं। और शेखर पूछे सर आरबीसी क्या होता है? बेटा आरबीसी का मतलब है लाल रक्त कणिकाएं, रेड ब्लड सेल्स, जो कि हमारे ब्लड का पार्ट होती हैं। तो यहाँ पे सर जितने भी लोग मौजूद हैं हेपेरिन वाले बिल्कुल सही थे। अगला क्वेश्चन विमल पूछना चाह रहे हैं सर सीबीटी टू में, बेटा सीबीटी टू में क्या पूछना चाह रहे हैं बताओ? बेटा साइको जो है ना सीबीटी टू के बाद होता है, सीबीटी टू में आपका साइको का टेस्ट नहीं होगा, don't worry. So Piyush artificial, yes.
क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका प्रतिपिंड बनाती है? So which of the following cells produces antibodies? So अब सर इसका आंसर दीजिए, क्या होना चाहिए? वसीम, एल बाबा, अच्छा एल बाबा जुड़ चुके हैं, राम राम एल बाबा। रोहित चार मिलियन, बेटा आप ना मेरे ख्याल से थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं, तो कुछ बच्चे जो पीछे चल रहे हैं प्लीज़ एक बार रिफ्रेश कर लो अपनी लाइव क्लास को, क्योंकि आप लोग थोड़ा सा पीछे जा रहे हैं, तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, मिस मत करना। सो क्वेश्चन है, which one of the following cell produces antibodies? कौन सी सेल सर एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करती है? तो ईसिनोफिल, मोनोसाइट, बेसोफिल्स या फिर लिम्फोसाइट्स। सो पीयूष डी के साथ हैं, अंशिका डी के साथ जा रही हैं, वसीम बाबा हमारे D for Deep sir, okay D के साथ हैं। आ, बिल्कुल विमल, आपने बिल्कुल सही कहा, पचहत्तर क्वेश्चन, पैंतीस परसेंट क्वालिफिकेशन, एल डी के साथ, पीयूष डी के साथ, बिल्कुल। तो एक एक बच्चा जो डी के साथ जा रहा है, सही आंसर यहाँ पे लिम्फोसाइट्स, क्योंकि हम लोग लिम्फोसाइट्स की बात करें तो साइट्स वाला पार्ट ही आपको ये बताता है कि हम लोग सेल की बात कर रहे हैं। किसकी? एल बाबा, हम लोग सेल्स की बात कर रहे हैं। और यहाँ पे सर जब भी एंटीबॉडीज की बात होती है तो एंटीबॉडीज के बारे में एक चीज पता होनी चाहिए, एंटीबॉडी क्या है सर? एंटीबॉडी एक प्रोटीन होता है। ये क्या है? एंटीबॉडी एक प्रोटीन है। ये सवाल भी आपका ALP में पूछा हुआ है। So antibody is actually a protein जो सर क्या करता है, it is produce, it is actually produced by the immune system. क्या होता है? It is produced by the immune system in the response to the presence of antigen. अब आपको याद होगा सर, हमारे शरीर में एंटीजन और एंटीबॉडीज प्रेजेंट होते हैं। तो आप लोगों का जो भी ब्लड ग्रुप है, आइए इस पर जरा डिस्कशन करते हैं। आपके ब्लड ग्रुप्स हो सकते हैं ए बी, ए बी और ओ। तो यहाँ पे सर आपके पास कुछ एंटीजन्स और कुछ एंटीबॉडी प्रेजेंट होती हैं जो कि एक तरह से प्रोटीन्स हैं, राइट। सो ए में एंटीजन ए होता है, बी बी इसमें होता है, ए बी इसमें होगा और यहाँ पे सर ओ पे कोई नहीं। तो यहाँ पर सर अगर देखें तो बी एंटीबॉडी, इधर ए एंटीबॉडी, इधर कोई नहीं, और ओ के पास आपका ए कॉमा बी दोनों ही एंटीबॉडी मौजूद होती हैं। तो एग्जामिनेशन में ऐसे पूछ लेता है, वसीम पूछ रहे हैं सर सीएचएस का फॉर्म अप्लाई कर दिया है बट डॉक्यूमेंट में फादर की स्पेलिंग मिस्टेक है। वसीम डोंट वरी, उसमें कोई इश्यू नहीं है, क्योंकि ना आपका दस ग्यारह मई में दोबारा से फॉर्म को करेक्ट करने के लिए ऑप्शन आएगा, तो आप वहां पर ना अपडेट कर सकते हो। सो जस्ट रिलैक्स, कोई टेंशन नहीं है उसमें। सो ओके विमल बाबा, कूल। सो गाइज अब यहाँ पर हमारा जो आंसर था वो था लिम्फोसाइट्स, बिल्कुल सही उत्तर है। चलो सर, तो यहाँ पे हमारा सॉर्टेड हुआ मामला। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है ये, ये क्या है भाई साहब? एनीमोफिली किसके द्वारा परागण होता है? So anemophily is the pollination by dash. अब पहले ये तो पता लगे भाई साहब ये पॉलिनेशन होता क्या है। अगर मुझे पॉलिनेशन नहीं पता होगा मैं आंसर कहां से दे दूंगा। तो सर यहां पर जरा बात कर लेते हैं रिप्रोडक्शन की। किसकी? रिप्रोडक्शन, यानी कि जरा चर्चा कर ली जाए इनके प्रजनन के ऊपर। अब देखो गाइस, ये जो फूल होते हैं, सुजीत पूछ रहे हैं सर किस तरह कुछ, बेटा सुजीत इसी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, बस आप समझना सीबीटी वन और सीबीटी टू में क्या डिफरेंस है। सुजीत, सीबीटी वन में सिर्फ नॉन टेक वाला पोर्शन आता है, जैसे साइंस, हिस्ट्री, पॉलिटी, ये वाला पार्ट आएगा। बट सीबीटी टू में जाओगे तो आपकी जो भी ब्रांच रही थी, जो भी ट्रेड रही थी, जैसे आपने आईटीआई करी, ठीक है, तो आईटीआई में आपकी कुछ ट्रेड रही होगी, तो उस उस ट्रेड से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं सीबीटी टू में, बस इतना अंतर रहता है। बाकी जो क्वेश्चन था नहीं, सब में ALP के क्वेश्चन रखे हुए हैं आपके सामने। तो अब होता क्या है सर, देखो जब मैं पेड़ पौधों की बात करता हूं तो सर बेसिकली जो प्लांट्स में रिप्रोडक्शन होता है किसके थ्रू होता है, फ्लावर्स के थ्रू। अब इन फ्लावर्स में क्या होगा सर, इन फ्लावर्स में भी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। आइए सर बनाते हैं, एक फूल बना लेते हैं। भंवरे ने खिलाया फूल और उसको ले गया राजकुमार। सो गाइस यहां पर ये जो फ्लावर है, इस फ्लावर में मेल और फीमेल पार्ट दोनों ही होते हैं। तो यहां पर देखिए सर, ये है आपका मेल पार्ट, ये क्या है, ये पुरुष वाला अंग है, ये होता है बेटू एंथर और इसको बोलते हैं फिलामेंट। इस एंथर में यहीं पे आपके पॉलन ग्रेन्स मौजूद होते हैं। और यहां पे सर ये वाला जो भाग है सर, ये फीमेल वाला पार्ट होता है, ये बनेगा कुछ ऐसा जिसमें सबसे ऊपर ही होता है स्टिग्मा। ध्यान सुनना सारे नाम। इसमें एक पाइप होगा जिसका नाम होता है स्टाइल, और इसके अंदर सर अंदर मौजूद है यहाँ पे ओवरी। तो स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी ये होते हैं फीमेल वाले पार्ट। तो होगा क्या, जब रिप्रोडक्शन की बात होती है तो इस एंथर को पहुंचना होता है, जरा कलर चेंज कर दूं मैं, नीला कर लेते हैं। तो इस एंथर को पहुंचना होगा स्टिग्मा वाले पार्ट तक। अभी कैसे पहुंचेगा, तो सर वो हो सकता है हवा के माध्यम से चला जाए, हो सकता है किसी चिड़िया के माध्यम से चला जाए, हो सकता है किसी कीड़े के माध्यम से चला जाए। तो हवा के माध्यम से क्या होता है, हवा के माध्यम से मस्त उड़ेगा और पॉलन ग्रेन उड़ते हुए सर फीमेल पार्ट पे चले जाएंगे। तो इस प्रक्रिया को बोला जाता है एनिमोफिली, जो कि सर हवा के माध्यम से यानी कि विंड के थ्रू होता है। So what is wind? So wind वाले पार्ट पर अगर हम जाते हैं तो विंड वाला जो पार्ट है यानी कि हवा के माध्यम से अगर ये सर जा रहा है तो हम लोग कहेंगे सर वो एनिमोफिली हो गया। ऐसे आता है हाइड्रोफिली। तो हाइड्रोफिली में क्या होगा, पानी के माध्यम से जब रिप्रोडक्शन होता है, सिंपल। सो गाइस ये वाला पॉइंट हमारा क्लियर हुआ। तो जितने भी लोग यहाँ पे बी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है। सो हवा इज द करेक्ट आंसर. ठीक है, ये समझ में आ गया, यानी किसी मीडियम के थ्रू होगा, बिल्कुल सही वसीम। सो गाइस ये वाला पार्ट हमारा सॉर्टेड है, अब आगे बढ़ लेते हैं और अगला प्रश्न है हमारा, विंड हो गया ये, निम्नलिखित में से कौन सा प्रजनन कोशिका है? यह प्रश्न है आपका आरआरबी JE 26/5/2019 का। ये JE का प्रश्न है, ये ALP का नहीं है, ये JE का है। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे ना थोड़ा इजीली पूछ लिया जाता है। So YT please focus on the studies. AL Baba Wasim, इसका आंसर क्या होगा? Which of the following is a reproductive cell? Gamete, WBC, RBC या लिम्फोसाइट? इनमें से कौन सा आपका गैमेट, आपका रिप्रोडक्टिव सेल है, प्रजनन वाली कोशिका कौन सी है सर? सो विमल जा रहे हैं डी के साथ, वसीम बाबा इसमें गलती मत करना, इसमें उम्मीद है मुझे कि खासकर ये जो बीटेक और डिप्लोमा वाले हैं, जो सब लोग मुझसे पुराने कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, गलती नहीं करेंगे। तो सबसे पहले आकिफ का आंसर आया ए, रोहित डी के साथ हैं, एम्पायर डी के साथ हैं, विमल डी के साथ जा रहे हैं, दीपी डी के साथ हैं, काजल ए के साथ जा रही हैं, वसीम ए के साथ हैं, सचिन ए के साथ हैं, पीयूष ए के साथ, एल बाबा ए के साथ, यस। तो पूरी गैंग जो हमारी ए के साथ जा रही है उन सब के लिए जहां पर ना तो सिगरेट हो। अब सुनो ध्यान से। तो सर ऐसा है, युग्मक, युग्मक ये दो प्रकार के हो सकते हैं गाइस। कौन कौन से युग्मक हो सकता है सर? ये नर युग्मक हो, हो सकता है गाइस ये मादा युग्मक हो, यानी कि हो सकता है कि ये सर मेल गैमेट हो, या हो सकता है कि मैं यहां पर फीमेल गैमेट की बात करूं। अब मेल गैमेट में जानते हो क्या आता है? सभी लोग सुनो ध्यान से। सो, ना ना बेटा गलत बोल रहे विमल, वो युग्मनज होता है, आप लोग गलती कर रहे हैं। विमल ध्यान सुनना मेरी बात, ये बहुत छोटे छोटे पॉइंट्स हैं। तो जो मेल गैमेट होता है सर, मेल गैमेट होता है स्पर्म, जिसको हम लोग हिंदी में शुक्राणु के नाम से भी जानते हैं, ठीक है गाइस। और जो फीमेल होता है वहां पे नहीं, X X X Y X X अलग है बेटा, वो आप जो बता रहे हैं वो सेक्स क्रोमोसोम्स हैं। फीमेल गैमेट होता है बेटा एग सेल, जिसको हम लोग अंडप के नाम से भी जानते हैं। तो सर देख रहे हो ये स्पर्म सेल या एग सेल, ये सेल्स ही तो हैं, और हमसे यही पूछा था रिप्रोडक्टिव सेल, तो रिप्रोडक्टिव सेल आपके सामने है। मेल की स्पर्म सेल हो गई, फीमेल की आपका ये पार्ट हो गया, राइट। सो इतना वाला पार्ट क्लियर हुआ। अब सर यहाँ पे एक बच्चे ने बोला कि सर इन दोनों के मिलने को हम लोग युग्मक कह देते हैं। नहीं विमल बेटा, आप जो कह रहे थे ना निषेचन की प्रक्रिया के बाद, बेटा स्पर्म सेल और एग सेल के मिलने से क्या होता है, इनके मिलने से जो बनता है उसको हम लोग कहते हैं इंग्लिश में जाइगोट और हिंदी में कहते हैं युग्मनज। अंतर है। तो ये मिलन होता है सर फीमेल पार्ट में, फैलोपियन ट्यूब में। तो युग्मनज, और आपने बोला था युग्मक, कोई बात नहीं बेटा, याद रखना। तो युग्मनज या जाइगोट इन दोनों के मिलने मिलने पर होता है, ठीक है। जबकि युग्मक क्या है, युग्मक आपका स्पर्म और एग सेल है, इन दोनों में अंतर है। तो रितेश बाबा, विमल, सबको ये चीज क्लियर हुई, this was important. So guys यहाँ पे जो आंसर था वो था गैमेट यानी कि युग्मक। तो युग्मक और युग्मनज में अंतर है, ठीक है। साइंस के लिए आ, बिल्कुल बिल्कुल, तो साइंस के लिए ना चिंता मत करो वाईटी गेमर्स, मैं मंडे और ट्यूसडे को फिजिक्स की क्लास लेके आने वाला हूँ। तो बहुत बढ़िया गाइज, सबके सब ठीक हो, यहाँ पे आगे बढ़ लेते हैं। अब यहाँ आ जाओ। अच्छा एक चीज़ और, ये जो मैंने बोला जाइगोट, ये जाइगोट बनता कहाँ पर है? तो देखो ये देख रहे हो फीमेल पार्ट में ये जो फैलोपियन ट्यूब है, इस फैलोपियन ट्यूब में ही सर फर्टिलाइजेशन होता है। क्या होता है? यहीं पर आपका फर्टिलाइजेशन होता है, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं निषेचन की प्रक्रिया। क्या है? निषेचन की प्रक्रिया।
जहां पे हम लोग क्या बोलते हैं, fusion of male and female gamete. तो ओवरी से निकलेगा एग सेल जो यहाँ पहुंचेगा और यहाँ से सर स्पर्म सेल एंटर करेगा जो इस लोकेशन पे दोनों मिल जाएंगे, राइट। चलो सर वापस आते हैं। सो पीयूष कुछ पूछ रहे हैं सर ALP में फिजिक्स या बायो में सबसे ज्यादा क्वेश्चन किसके होते हैं दोनों सीबीटी में? देखो दोनों सीबीटी में पीयूष दोनों का ना लेवल देखें तो दोनों का लेवल सेम ही रहता है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस में जाए तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं बायो से, उसके बाद फिर फिजिक्स और सबसे कम केमिस्ट्री से। तो मैक्सिमम क्वेश्चन जो अभी तक हम लोगों ने देखा है, जो ट्रेंड चलाया है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन बायो से, फिर फिजिक्स और फिर केमिस्ट्री, तो ऐसा ट्रेंड है, ठीक है। चलो गाइस, तो सुजीत अब यहाँ पे बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो महिलाओं में यौवन की शुरुआत किससे होती है, यानी कि अगर मैं प्यूबर्टी की बात करूँ तो प्यूबर्टी की एज जो शुरू होती है तो वो कैसे पता लगता है? तो क्या वो मेंस्ट्रुएशन, मेनार्के, एडोलेसेंस या फिर मेनोपॉज, तो वो ऐसा क्या है? So Bharti is going with D, Deepi D के साथ जा रहे हैं, आकिब बाबा हमारे डी के साथ है, तो पूरी की पूरी गैंग जितनी हमारी डी के साथ जा रही है, यू ऑल आर करेक्ट. होगा क्या कि जब फीमेल्स 14 से 12 टू 14 ईयर्स की जब होती हैं तो ब्लीडिंग स्टार्ट होती है, राइट, जिसको हम लोग मेंस्ट्रुएशनल साइकिल कहते हैं, which is one of the important phase. ये ब्लड का बाहर निकलना भी जरूरी है, राइट। सो ये जो मेंस्ट्रुएशन होता है it actually occurs in the age of 12 to 14 years और यहाँ से वो एडोलेसेंस की एज आती है। लेकिन ये रुकता कब है? अब यहाँ पर ये सचिन बिल्कुल सही, अब ये रुकेगा कब? तो सर इस अगर मैं इसके रुकने की बात करूं तो ये रुकता है सर 45 साल की उम्र में। कब? 45 साल की उम्र में। और इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं सर? इसको बोलते हैं मेनोपॉज, राइट। सो मेनोपॉज क्या होता है सर? यहां पर मेंस्ट्रुएशन साइकिल रुक जाती है और एडोलेसेंस की जो एज स्टार्ट होती है 12 से 14 वर्ष में, जहां से इसकी शुरुआत होती है, that is menstruation. So I that is clear. Yes, boys में 14 to 16, absolutely correct. So Wasim पूछ रहे हैं सर सी नहीं होगा? नो बेटा, यहां पर जो होगा that would be menstruational वाला पार्ट, राइट। चलिए सर इतना पार्ट डन हुआ, अब बढ़ते हैं आगे और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। What is the process of production of ovum in females called? तो महिलाओं में अंडाणु बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? इसका आंसर बताइए सर क्या होगा। सो फिजिक्स में यस बिल्कुल सही कहा आपने, सो, बिमल बिल्कुल सही। अब इसका आंसर दीजिए सर क्या होना चाहिए। Waiting for the answer please. So अब यहाँ पे सर कौन सा वाला सी ऑप्शन पे डिस्कशन कर लें, ठीक है। एल बोल रहे हैं सर सी ऑप्शन पे डिस्कशन कर लेते हैं, जरा वापस आते हैं। सो एल आपका इसमें डाउट था ना बेटा, एल इसी का पूछ रहे हैं। देखो बेटा मेनार्के वाले पार्ट में क्या होता है, ये वो एज है जहां से प्यूबर्टी स्टार्ट होती है, ठीक है। मेनार्के ये वो पार्ट हो गया जहां से प्यूबर्टी की शुरुआत होती है। अब इस प्यूबर्टी की शुरुआत में मेनार्के की बात करें तो यहाँ पर ये किससे हमको पता लगा किस चीज़ की शुरुआत हुई है, तो यहाँ पर सर स्टार्टिंग होती है मेंस्ट्रुएशन वाले पार्ट से। सो बेसिकली अगर आपसे कोई प्रोसेस पूछे कि वो प्रोसेस क्या है, तो वो प्रोसेस इज एक्चुअली मेनार्के। तो मेनार्के क्या हो गया, ये आपका वो पार्ट हो गया जहां से सर ये प्यूबर्टी एज आती है। लेकिन प्यूबर्टी एज में क्या ऐसी चीज़ है जो रिप्रेजेंट करेगा, what marks the onset of puberty? तो शुरुआत हमको कैसे पता लगी कि प्यूबर्टी स्टार्ट हुई है? तो प्यूबर्टी की जो शुरुआत है that can be actually looked by menstruation. तो दिस इज द पॉइंट। तो किसने पूछा? वसीम ने। तो यस, पहले टाइम पे जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल आती है तो वहां पे हम लोग उसको क्या कह देंगे, उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं मेनार्के। तो मेनार्के और मेंस्ट्रुएशन में दोनों डिफरेंस समझ में आया। अब मुझसे कहेगा सर मेनार्के क्या हो गया, तो मेनार्के ये वो प्रोसेस हो गई जहां से हम लोग कह सकते हैं कि yes puberty has actually occurred, लेकिन what will actually mark it, so menstruation will mark it. So this is the point. So दोनों की दोनों चीजें एक दूसरे लिंक हम कर सकते हैं। तो इतना पार्ट डन है हमारा, आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है ये। सो, महिलाओं में अंडाणु बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? So what is the process of production of ovum in females called? तो ओवम के प्रोडक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे? सो, ओवम के प्रोडक्शन को हम लोग बोलते हैं बेटा क्या, ऊजेनेसिस। तो ऊजेनेसिस ये वो प्रोसेस होती है जहां से ओवम का निर्माण होता है। अब आप कहेंगे सर ओवम का निर्माण कैसे होता है, आइए समझते हैं। तो गुरुदेव ये देखिए, ये जो ओवरी वाला पार्ट है सर, इस ओवरी वाले पार्ट से निकलेगी एग सेल, यानी सर इसी को हम लोग ओवम के नाम से जानते हैं। यही सर अंडाणु वाला भाग हो गया, राइट। अब यहां पे सर ये सॉरी सॉरी ये जो ओवम है यही आपका अंडप वाला पार्ट हो गया। तो जो अंडप है ये कहां से जनरेट होता है, ओवरी वाले पार्ट से। तो अब यहाँ पे सर जो ये प्रोसेस इसमें ओवम का जनरेशन होता है, इस प्रोसेस को ऊजेनेसिस के नाम से जाना जाता है। तो जितने भी लोग ए के साथ जा रहे हैं, पीयूष हो गए, इलेक्ट्रिकल आर्क हो गए, सुजीत बाबा हो गए, जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं ए वाले एक एक बच्चे यहाँ पे ठीक है। नेक्स्ट, अब अगले पॉइंट पर चलेंगे और अगला पॉइंट है ये, एक नवजात शिशु के स्तन ग्रंथि से कोलेस्ट्रम नामक पहला स्राव खिलाया जाता है, तो कोलेस्ट्रम क्या प्रदान करता है? So a newborn baby is fed with the first secretion called colostrum from the mammary gland. So what does colostrum impart? तो कोलेस्ट्रम से क्या मिलता है, इसका आंसर देखते हैं क्या होना चाहिए। So waiting for the answer. So oviduct से ओवम सिक्रेट होगा, बिल्कुल दैट्स राइट वसीम। सो इसका आंसर तो फटाफट से क्या आंसर होना चाहिए गाइस, फटाफट। सो विमल जा रहे हैं बी के साथ, बिंदा सिमरन सी के साथ, मनीष सी के साथ, आकिफ हमारे बी के साथ जा रहे हैं, वसीम डी के साथ जा रहे हैं, न्यूट्रिशन ओके, अदर्स, रोहित कह रहे हैं सर इम्यूनिटी मिलेगी हमें। अब देखो इम्यूनिटी का होना क्यों जरूरी है, ये आपका एनटीपीसी का पूछा हुआ प्रश्न था। तो गाइज अब यहां पर अगर मैं इम्यूनिटी की बात करूं तो बच्चे में ऐसा ना हो कि सर कोई रोग प्रतिरोध रोग हो जाए, है ना। तो जो क्लोस्ट्रम वाला पार्ट है ये क्या करेगा, ये सर रोग प्रतिरोधक क्षमता देगा, यानी कि सर बाहरी कोई भी छोटे छोटे जीव होगा जो हमारे लिए समस्या खड़ी कर सकते हैं, उन सभी से लड़ने में मदद करेगा। डेट मीन्स ये हमको देगा रोग प्रतिरोधक क्षमता, जिसको हम लोग कहेंगे इम्यूनिटी। सो इम्यूनिटी मिलती है हमको इसी की मदद से। इसीलिए सर आप लोगों ने कई बार सुना भी होगा, टीवी में एड भी आई है, कई बार सरकारी एड आती है। क्या होता है कि बच्चे को स्टार्टिंग के सिक्स मंथ्स माँ का दूध ही है जरूरी। हम लोग कहते हैं तूने माँ का दूध पिया तो आजा, ला बताता हूँ तुझे अभी। सो बेसिकली रीजन यही है क्या कि it's very very important to feed mother's milk, क्योंकि सर इससे बच्चे की इम्यूनिटी मेंटेन होगी और साथ में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो बच्चों की बच्चों की ग्रोथ के लिए रिक्वायर्ड है, तो it would be get it would be received from this part only. तो इसलिए सर शरीर में सही मात्रा में ये इम्यूनिटी सर अच्छी आपकी अच्छे से रहनी चाहिए। जैसे सर क्या हो जाए कि आपका वायरस बैक्टीरिया कोई भी अगर हमारे शरीर में लड़ने के लिए तैयार है तो हमारा शरीर भी उसको रिएक्ट कर सके अच्छे से, राइट। और शरीर रोग प्रतिरोधक क्षमता से लड़ने के लिए हमारे शरीर का कौन सा भाग काम करता है, वो है डब्ल्यूबीसी, जिसको हम कहते हैं श्वेत रक्त कणिकाएं, यानी कि व्हाइट ब्लड सेल। चलो सर इतनी चीज़ हो गई, आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर चलेंगे। यस, येलो कलर होता है, बिल्कुल सही कहा आपने वसीम। सो, इतना पार्ट डन है। आगे अगला प्रश्न है ये, birth control pills contains what. So जो बर्थ कंट्रोल पिल्स होती हैं, जैसे कि आप लोगों ने टीवी में बहुत सारी एड्स देखी होंगी, अनवांटेड 72 करके, आई पिल करके, कितनी सारी एड्स आती हैं। सो बेसिकली वो सभी की सभी जो मेडिसिन हैं, ये जो बर्थ कंट्रोल पिल्स होती हैं, हम लोग सर कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी बोलते हैं इन्हें, तो ये क्या हमारे लिए फायदेमंद होता है? नहीं। तो यहाँ पे सर वो कभी नॉर्मली कभी कभी यूज़ कर लिया तो इट्स ओके, लेकिन अगर आप लगातार उसे यूज़ करते रहेंगे तो ये आपकी बॉडी में इशू क्रिएट करेगी, राइट। सो बेसिकली जो बर्थ कंट्रोल पिल्स हैं इनमें कुछ तो होता होगा। अब हम लोग जानते हैं कि सर हमारे शरीर में अलग अलग टाइप के हार्मोन्स हैं जो अलग अलग तरीके से हमारी मदद कर रहे हैं। सो बेसिकली जो बर्थ कंट्रोल पिल्स होती हैं सर उनमें कुछ तो होता होगा, that is progesterone, estrogen, mixture of progesterone and estrogen, या फिर ना तो प्रोजेस्ट्रॉन ना एस्ट्रोजन। क्या होना चाहिए इसका आंसर? फटाफट से आंसर देंगे। सो आकिफ जा रहे हैं सी के साथ, ओके, अदर्स, सिमरन सी के साथ हैं, दीपी सी के साथ हैं, विमल सी के साथ जा रहे हैं, और चंदन बेटा आपके हिसाब से तो नहीं चलेगा ना, क्योंकि टाइम फिक्स है हर एक चीज़ का, है ना चंदन। सो, बाकी जो बच्चे हैं जिन जो लोग ALP की तैयारी कर रहे हैं उनको तो पूरी क्लास पढ़नी पड़ेगी, तो आपका जब टाइम आएगा तो उसे स्टार्ट करेंगे। सो, आनंद, सुजीत, आकिफ, जितने भी लोग यहाँ पर प्रेजेंट हैं, जो लोग सी के साथ जा रहे हैं वो एक एक बच्चा सही है। किस तरह अगर प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन की बात करें तो प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन डेरिवेटिव्स जो होते हैं ये सर बर्थ कंट्रोल पिल्स में होते हैं, which actually helps in controlling the reproductive cycle, है ना। तो यहाँ पे जितने भी लोग सी के साथ जा रहे हैं वो सबके सब सही हैं ना वसीम, यहाँ पे बेटा मिक्सचर होगा दोनों का। अच्छा, अब यहाँ पर आपको मैं होमवर्क क्वेश्चन दे जा रहा हूँ क्योंकि कंप्यूटर का टाइम हो चुका है। सो, आपके लिए प्रश्न है, प्रजनन ऊतकों की परिपक्वता शुरू होने पर शरीर की वृद्धि आमतौर पर कम हो जाती है। सो, किशोर अवस्था में इस अवस्था को क्या कहा जाता है? So being started maturation of reproductive tissues, body growth generally decreases, this state of adolescence is called dash. तो आपके पास चार ऑप्शन है, इसका आंसर दीजिएगा। ये आरआरबी ग्रुप डी का प्रश्न है, 2018 में पूछा गया था, तो इसका आंसर क्या होगा? और एक चीज, अपनी क्लास में हम लोग यहाँ पर अब मिलेंगे मंडे को। तो सब लोग याद रखना कि हम लोग यहाँ पर अब मिलने वाले हैं मंडे को। तो अब हमारी जो अगली क्लास होगी वो मंडे को होगी। Actually I am on going on leave today, so हम लोग अब मंडे को मिलेंगे सेम टाइम, ठीक है। तो ये अब सर बताना ज़रूरी है। तो अपनी क्लास जो होती है बारह बजे, बारह बजे ही रखेंगे, लेकिन मंडे को हम लोग बारह बजे फिजिक्स पढ़ेंगे, ठीक है। सो मंडे को हमारी जो क्लास रहेगी वो बारह से एक बजे तक रहेगी, जहाँ पे हम लोग फिजिक्स पढ़ेंगे। और फिजिक्स में मोस्ट प्रोबेबली जो हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो होगा लाइट। और मैं सोच रहा हूँ कि दो दिन फिजिक्स पढ़ा देता हूँ, तो मंडे और ट्यूसडे को हम लोग फिजिक्स पढ़ेंगे, वेडनेसडे को वापस से क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो ये आपके लिए मैं दे जा रहा हूँ होमवर्क क्वेश्चन, प्लीज सब लोग इसका आंसर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, इसका आंसर क्या होगा। और जितने लोगों ने कोई बैच नहीं लिया, अगर आप कोई बैच लेना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, आप जाएंगे सर अड्डा 24/7 की वेबसाइट पर। अड्डा 24/7 की वेबसाइट पर जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप जाएंगे ऑल कोर्सेज वाले पार्ट में। ऑल कोर्सेज में जाने के बाद हम जाएंगे AE JE exam में, इसमें जो भी ब्रांच अपनी ब्रांच सेलेक्ट कर लेंगे। और मुझे अगर मान लो तैयारी करनी है आरआरबी की, तो मैं जाऊँगा आरआरबी में, RRB ALP या फिर आरआरबी टेक्नीशियन, जो भी बैच मुझे लेना है। तो यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद एक जादुई कोड लगाना है, क्योंकि हमको चाहिए मैक्सिमम डिस्काउंट, और वो कोड है वाई सेवन टू थ्री। तो वाई सेवन टू थ्री अप्लाई करते ही मुझे मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट। तो मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कोड यूज़ कर सकते हैं हम लोग Y seven two three. So yes, ठीक है आकिफ, मुझे याद है वो आपका डिस्काउंट मैं देता हूँ। हाँ एल बाबा, चलो चलते हैं थोड़ा सा तोश की तरफ, थोड़ा सा हिमाचल प्रदेश में घूमी घूमी करके आते हैं। चलो सर, फिर दो मिनट्स और इंतजार करिए, सब लोग आईटीआई अड्डा पे आ जाइए। आईटीआई अड्डा पे अब हम लोग कंप्यूटर क्वेश्चंस करेंगे एब्रीविएशन से संबंधित। तो मिलते हैं आप कंप्यूटर क्लासेस में। सब लोग कमेंट सेक्शन में प्लीज आंसर देना। और हम लोग सर मंडे को, अगले मंडे मतलब कमिंग मंडे को मिलेंगे बारह बजे, जहाँ पे हम लोग फिजिक्स क्लास पढ़ेंगे। चैप्टर होगा हमारा लाइट, ठीक है। रोहित कुमार, चलो मिलते हैं फिर आपसे कंप्यूटर क्लास में। आ जाओ सब लोग कंप्यूटर क्लास में आ जाओ। So bye bye everyone, take care, जय हिंद and yes love you all. मिलते हैं कंप्यूटर क्लास में।